खलसा वाहिगर जी की फते सिख कौम बाणी दे नाल नाल जो तो गुरुगोविन सिंग जी ने अपने हत्थां दे नाल कौम नो अमरच का के सांते सपाई बनाया ते इस दी चड़ी कला नो देखके के या तो एक गला जरिया नर गे नूसे इती हासनो मुटदरों दे हुए अज फिर सअधी सिख की दे उत्ते हमले हो रहे हैं परचार का ते टाड़िया ते रागिया ते जो भी सिख की दी चड़ी कला दी गल कर दे हैं ते मैं इस समय दमदीन तरक साल दे मुख सिवादार परचारक पाई मुकम सिंजी दे कोल बेटा हुआ क्योंकि उन्हाने भी सिखी दे परचार्च बहुत ही वड़ा जोगदन पाया हुए वाहिगुर जी का खलसा वाहिगुर जी की फते मैं कल अख़बार देख्या के एक वीर ने संत बाबा रंजी सींजी टडरियां वालें थे दोश को जलाए ते मेरे मन चेज अकदम आई के अंदे पिछे कोई डूंगी साज जिदन चाल हो सक दिया अपने ख्याल मताव के सज्जे ख़ब में पता भी कीता कुछ ते एहों मसूस है के वाके यह सदे पिछे कोई गभीर चाल है तो मैं काली सरदार मेजर सिंग अजीद दे ख़बार नूँ उसे लिए फोन देते एक अलोना कर रहा सांते दिखोगा कुछ हो रहा है और गल्त हो रहा है मैं समझेदां के संत बाबा रंजी सिंग टडरियां वाले सिख जगदे इस समय स्टार परचारक ने जिडरे सिखी दा बहुत बद्ड़ा परचार कर रहे हैं क्यूंके परचार को हो भी ने विदवान मीने उननों तो बड्य विदवान मी हो सकते हैं बजिवर जां सिक्क सोन! कोई केस कटन वह बाच रहे Pakistan नश्यां बाच रहे खोई ऐसे तुरीक के नाल देटाय़ी गूरु अबचद। प्रेधियों अमर्शक रहे ले मुधा और मौहाद ll चोड़ रहे जोड है। फोर कही तरह दिन नगा रहां तो बचके सो अपने जीवन नो उच्चा चकन दी कोशिश कर रहे है तो उसमें कुछ ऐसे हलात पैदा कीते जन दे है कि ए बंदेया नो शक्की बिना देता जावी तांके इना दी गलवी लोग सुननों हड़ जान इकला इते नहीं हो यह तो पहला में कई वार बहुत सारी जगा ते हुंदा आया ते हुंदा भी रहना है सो सानु इस तो बिलकुल कबराट नहीं होना चाहिदा ना एहुजी कोई मानविच मलायल किसे न रुखनी चाहिदी है एह लोग काने एह कोशिश सज्जे खब्य हुंदा रहना कोई लोग जड़े है जड़े जिनननों सिखी दा परचार चंगा नहीं लगदा ओ एहुजी अंकटना आवानों मूल बनाके फिर उनननों सुषिदा परचार करन दी कोशिश करनगे तो एना कलना ले बिलकुल बाबार रंजी से नों त्यान तक नहीं देना चाहिदा किसे गल दे मंडन खंडन विच नहीं जाना चाहिदा किसे तना दी कोई चुप करके अपना परचार करन तगड़े होके सिखी दी गल करन उना तो साड़ी कोई नों बहुत आस है बड़ी अमीद है कि उसाड़े परचार नों जिसतरा लकमन के लग गए है और जिमें हजारां दी तदाज चे लोकों नों सुनन वास्ते हों दे है ये साड़े एक चंगेरे पर वेख़दी निशानी है ते चंगेरे पर वेख़दी निशानी नों रोकन वास्ते एह होजे जतन हुन दे रहेंगे पिछले दिरी जाद पाई जिस पाल सिंगी शिहीद होए गरदास पर विखे ता ओ समें बाबार नजी सिंट ड्रिया ने उथे ही सन 알 Ona ने पूरा दबा दता के प्लीस वाले अन्थए केस रिष्टर की थे जान और जित ले ऑना ने दबा पाया हो अना संगता ने दबा पाय और यसे तरीके नाल जहेदर काल तक सा घूर वी सक्षीता हो थे शामरसान, वकवाग़ जाथे बंदिया ते बाबा रंजीर संग जी दा ओ समय दा रोल है ओ समय संगतानू ए करना कि मैं संगतान देना खड़ा है जिते जो संगतान चाहिए उस तरह होना चाहिए एक तरहम परचारक जिनने सिखिली एडी वड़ी सेवा किती हार दोख सोख विज खड़ा हुए है जादल दे आने हासा पंच परतानी सारे नाल संग ता ओ समय भी बाबाट ड्रियां वाले आंदा जिड़ा रोल सी बड़ा महान सी महत्ता पूर्ण सी सो सरकारा नूं ए चीजां रड़क दिया रहनी आने तो ओ सिखिदे परचारनों मी इना गल्लानों मी बंद करोना चाहिए आने ते असान अनूं ए गल कैन विच सिख संगत नूं बड़ी ए हो मसूस हो रहा है कि कौन ए गल दी जान कर दित्ती जावे कि पाई है हो जी किसे गल विच आन दी लोडनी ते बाबेट ड्रियां वाले मालू मैं स्पेशल तौर ते बाबार जी से बेंती करां गया कि तो आनूं किसे प्रिखि दिग गल करो गूर्मदी गल करो अमर शकाओ नशे शड़ाओ केसर खाओ जीड़ा कम तुसी कर रहे हो तगडे होगे लाकव न के करदेए रह हो ए तो आजी आज Goon नूं वड़ी लोड है जरूरत है तो आजी गल काउम सुनेंगी ते सेख वरुद्रियां ने व ह अपने आपनों अगे तोर दे चलो आप जी बारदिया संगतानों की अपील करना चाहोगे जी देखो मैं बारदी संगतनों कदे वशेश अपील ने की थी मैं था समुच्चे सिखानों पीली करना चाहे हो पंजाब चे बस्दे है चाहे पंजाब तो बार इंडिया दे वकवक आप जी दा तानवाद जो आप जी ने सिक संगत नो एक संदेश दिता कि सानू ए पंत दोखियां तो बाच के रहना चाहिए है क्योंकि समय समय ते इनने साधी कौम नो टाल आई है जी बहुत बहुत तानवाद जी मैं बलविंदर सिंग कैमरामैन गुरजान सिंग देनाल पं अगर्टिव